नमस्कार, मैं हूं साक्षी। Bihari news में आपका स्वागत है। खबरों की ओर बढ़ने से पहले अब एक नजर सुर्खियों पर। Bihar ने स्मार्ट prepaid मीटर लगाने के मामले में बनाया रिकॉर्ड। Sampoorna Kranti के आज 50 साल पूरे। पुलिस अधिकारी बन साइबर बदमाश ने की करोड़ों की ठगी। आदर्श आचार संहिता लागू होने के बाद Bihar में कैबिनेट की बैठक। डब्ल्यूपीएल 2024 में जीतने वाली टीम को मिले करोड़ों रुपए। इसके साथ ही बढ़ते हैं शाम तक की बड़ी खबरों की ओर विस्तार से। Bihar ने स्मार्ट prepaid मीटर लगाने के मामले में बनाया रिकॉर्ड। Bihar ने स्मार्ट prepaid मीटर लगाने के मामले में रिकॉर्ड बनाया है। North Bihar power distribution company limited ने मात्र 14 महीने के अंदर 10 लाख prepaid मीटर को लगाने के रिकॉर्ड को बना लिया है। और जानकारी के अनुसार बीते 13 मार्च को मुजफ्फरपुर और मोतिहारी दोनों ही सर्कलों में 10 लाख एसपीएम रिकॉर्ड 14 महीने में लगाए गए हैं। ये एक सराहनीय उपलब्धि है। बताया जाता है कि Bihar के मुख्यमंत्री नीतीश कुमार ने पूरे Bihar में स्मार्ट मीटर को लगाने का लक्ष्य तय किया है और इसे पूरा किया जा रहा है। आपको बता दें कि इस लक्ष्य को जल्द ही हासिल कर लिया जाएगा। फिलहाल राज्य ने पूरे देश में एक मिसाल कायम कर ली है। सफलता को लेकर विभाग में भी शंका थी, लेकिन विभाग अपने काम में लगा हुआ है और 14 महीनों में लाखों स्मार्ट मीटर लगाया गया है। Sampoorna Kranti के आज 50 साल पूरे। Sampoorna Kranti के आज 50 साल पूरे हो गए हैं। 18 मार्च 1974 को जेपी आंदोलन की नींव पड़ी थी। जयप्रकाश नारायण के नेतृत्व में ये छात्र आंदोलन हुआ था और ये एक ऐसा आंदोलन था जो करीब एक साल तक चला था। शिक्षा में सुधार, महंगाई और भ्रष्टाचार के खिलाफ छात्र विधानमंडल का घेराव करने के लिए जा रहे थे और इस दौरान पुलिस ने इन पर लाठीचार्ज कर दिया था। इसमें सात छात्रों की जान चली गई थी। यह आंदोलन दूसरे राज्यों में भी पहुंच गया था और इसके बाद केंद्र सरकार ने साल 1975 में आपातकाल को लागू किया था। सभी बड़े नेताओं को गिरफ्तार किया गया और इस दौरान इन्होंने Sampoorna Kranti का नारा दिया। भारत की दूसरे Ganga सेंचुरी में दिखा घड़ियाल और डॉल्फिन। Bihar का भागलपुर जिला धीरे धीरे पर्यटन स्थल के रूप में विकसित हो रहा है और यहाँ पर स्थित विक्रमशिला गंगा डॉल्फिन भारत का दूसरा Ganga सेंचुरी है। यहाँ पर कई जलीय जीव देखने को मिलते हैं और अब यहाँ पर दुर्लभ घड़ियाल भी देखने को मिल रहा है। शहजादपुर पंचायत के अमरी दियारा के गंगा नदी में घड़ियाल देखने को मिला है। बताया जाता है कि यहाँ का वातावरण जलीय जीवों के लिए अनुकूल भी है। घड़ियाल और डॉल्फिन सहित यहाँ कई प्रजाति के मछली भी पाए जाते हैं। वन विभाग के अधिकारी संजीत कुमार ने स्थानीय न्यूज 18 को बताया कि यहाँ मौजूद घड़ियाल लोगों को नुकसान नहीं पहुंचाते हैं, इसलिए इसे देखकर इन पर हमला नहीं करना चाहिए। Bihar Board 12वीं का परीक्षा परिणाम इस दिन हो सकता है घोषित। Bihar Board 12वीं का परीक्षा परिणाम जल्द जारी कर दिया जाएगा। मालूम हो कि Bihar देश में सबसे पहले इंटर और मैट्रिक की परीक्षा का परिणाम जारी करता है। इस बार भी ये रिकॉर्ड Bihar Board के नाम हो सकता है। चल रही मीडिया खबरों के अनुसार टॉपर्स का वेरिफिकेशन 19 मार्च से शुरू हो जाएगा, जबकि 21 मार्च को रिजल्ट जारी हो सकता है। टॉपर्स को वेरिफिकेशन के लिए बोर्ड की ओर से कॉल किया जाएगा और वेरिफिकेशन पूरा हो जाने के बाद Bihar विद्यालय परीक्षा समिति तीनों स्ट्रीम यानी कि आर्ट्स, कॉमर्स और साइंस के रिजल्ट का ऐलान करेगा।
आपको बता दें कि टॉप टेन छात्र छात्राओं का वेरिफिकेशन जल्द पूरा होगा। पुलिस अधिकारी बन साइबर बदमाशों ने की करोड़ों की ठगी। Bihar के मुजफ्फरपुर में पुलिस ने छह साइबर अपराधी को गिरफ्तार किया है। ये पुलिस अधिकारी बनकर पुत्र या किसी करीबी की गिरफ्तारी का झांसा देकर लोगों से ठगी की घटना को अंजाम देते थे। साइबर शातिरों में तीन दरभंगा, दो मोतिहारी और एक मुजफ्फरपुर का रहने वाला है। इस गिरोह के सदस्यों ने 103 करोड़ 48 लाख रुपए की ठगी की। इन लोगों ने ठगी की घटना को अंजाम देकर रुपयों को पाकिस्तान, बांग्लादेश समेत तीन देशों के बैंक खातों में भेजा है। जानकारी के अनुसार साइबर बदमाशों के पास से लैपटॉप, 19 पासबुक, चार आधार कार्ड, चार चेकबुक, तेरह अकाउंट ओपनिंग किट, चार सिम कार्ड, सात मोबाइल फोन आदि चीजें जब्त की गई है। एनडीए आईएनडीआईए में आज हो सकता है सीटों का बंटवारा। राजद कांग्रेस की आज दिल्ली में बैठक है। वहीं सीएम नीतीश कुमार की दिल्ली में मीटिंग है, वो आज दिल्ली जाएंगे। एनडीए और आईएनडीआई दोनों ही गठबंधनों में आज सीट बंटवारे को लेकर डील फाइनल हो सकती है। इसका जल्द ही औपचारिक रूप से ऐलान कर दिया जाएगा। बताया जाता है कि एनडीए के घटक दलों के बीच सीट का बंटवारा औपचारिक तौर पर हो चुका है। एनडीए के वरिष्ठ नेता संयुक्त रूप से सीटों का औपचारिक घोषणा कर सकते हैं। इधर मुख्यमंत्री दो दिवसीय दौरे पर दिल्ली के लिए रवाना हो रहे हैं। इससे पहले सीएम नीतीश कुमार ने अपने पटना स्थित आवास पर सांसद ललन सिंह और संजय झा के साथ मीटिंग की है। सक्षमता परीक्षा के रिजल्ट की जल्द होगी घोषणा। Bihar में शिक्षकों को राज्यकर्मी का दर्जा देने के लिए सक्षमता परीक्षा का आयोजन किया गया और उसके बाद शिक्षकों को बेसब्री से अपने अपने रिजल्ट का इंतजार है। मीडिया रिपोर्ट के अनुसार 23 मार्च को परीक्षा के परिणाम की घोषणा की जा सकती है। वहीं रिजल्ट के जारी हो जाने के बाद सफल परीक्षार्थियों की काउंसलिंग होगी और इसके साथ ही अंगूठे के निशान का मिलान होगा। फिलहाल राज्य में नियोजित शिक्षकों का सत्यापन किया जा रहा है। मालूम हो कि शिक्षा विभाग के अपर मुख्य सचिव के के पाठक ने पहले ही ये घोषणा की थी कि सक्षमता परीक्षा के लिए शिक्षकों को एक से अधिक मौके दिए जाएंगे। वहीं मालूम हो कि सक्षमता परीक्षा के आंसर की जारी कर दी गई है। इसे वेबसाइट www.bsebsakshamta.com पर लॉगिन करके चेक किया जा सकता है। पटना में लोकसभा चुनाव 2024 को लेकर धारा 144 लागू। पटना में लोकसभा चुनाव 2024 को लेकर धारा 144 लागू की गई है। इसे लेकर जिलाधिकारी सह जिला निर्वाचन पदाधिकारी शीर्षत कपिल अशोक ने जानकारी दी। उन्होंने दानापुर अनुमंडल में चुनाव की तैयारियों का जायजा लिया। साथ ही उन्होंने कहा है साथ ही उन्होंने कहा है कि लोकसभा चुनाव का ऐलान होते ही धारा 144 प्रभावी हो चुका है। जिलाधिकारी ने जानकारी दी है कि जनसभा और जुलूस के आयोजन की तैयारी की जा रही है। आचार संहिता का सख्ती से अनुपालन हो और लाउड स्पीकर का प्रयोग रात के 10 बजे से लेकर सुबह के 6 बजे तक प्रतिबंध है। हथियार का सार्वजनिक रूप से प्रयोग नहीं किया जाए और इसके अलावा सोशल मीडिया पर किसी प्रकार का आपत्तिजनक संदेश भेजने पर रोक है। आपको बता दें कि शिकायतों पर 100 मिनट के अंदर कार्रवाई की जाएगी।
आदर्श आचार संहिता लागू होने के बाद Bihar में कैबिनेट की बैठक। लोकसभा चुनाव की तारीखों का ऐलान होते ही आदर्श आचार संहिता लागू हो चुका है और उसके बाद सीएम नीतीश कुमार ने Bihar में कैबिनेट की मीटिंग बुलाई है। इसमें मंत्रिमंडल के सभी मंत्री मौजूद होंगे। मुख्य सचिवालय के कैबिनेट हॉल में ये बैठक होगी। हालांकि आचार संहिता के दौरान सरकार कोई नया फैसला नहीं ले सकती है, कोई नया एजेंडा लागू नहीं होगा और ऐसा एजेंडा लागू नहीं किया जाएगा जिसका असर लोगों पर पड़े। लोकसभा चुनाव की तारीखों का ऐलान होने के बाद ये कैबिनेट की पहली मीटिंग होगी। वहीं पिछले बैठक में 108 प्रस्ताव को पास किया गया था। जेडीयू पार्टी को मिला था 10 करोड़ का बेनामी चुनावी बॉन्ड। चुनावी बॉन्ड को लेकर पूरे देश में सियासी हलचल तेज है। सुप्रीम कोर्ट के आदेश के बाद चुनावी बॉन्ड की सूची को जारी किया गया और चुनावी बॉन्ड से जदयू को करीब 40 करोड़ 4 लाख का चंदा मिला है। इसमें 10 करोड़ का बेनामी चुनावी बॉन्ड है। इसमें पार्टी की ओर से कहा गया है कि साल 2019 में कोई 10 करोड़ का चंदा छोड़ गया था, इसके बाद पार्टी ने उसे इस्तेमाल किया। चंदा किसने दिया इसकी पार्टी को जानकारी नहीं है। जानकारी के अनुसार जनता दल यूनाइटेड को चुनावी बॉन्ड के जरिए करोड़ों का चंदा मिला था। विजय सिन्हा ने लालू यादव पर साधा निशाना। Bihar के उप मुख्यमंत्री विजय सिन्हा ने लालू यादव पर हमला बोला है। साथ ही Tejashwi Yadav पर भी उन्होंने पलटवार किया है। Tejashwi Yadav ने शिक्षक भर्ती परीक्षा के पेपर लीक मामले में सवाल खड़ा किए। इस पर विजय सिन्हा ने कहा है कि Tejashwi Yadav के पास क्या कोई प्रमाण है, वो पेश करें। प्रश्न पत्र लीक मामले में Tejashwi Yadav से डिप्टी सीएम विजय सिन्हा ने प्रमाण की मांग की है। साथ ही कहा है कि उनके समय में कई ड्रामे हुए। सिपाही भर्ती परीक्षा में घोटाला उनके रीजन में हुआ। इनके परिवार को घोटाले का मसीहा माना जाता है। सरकार एक्शन नहीं ले तब इन्हें सवाल उठाना चाहिए। विजय सिन्हा ने कहा है कि लालू यादव के परिवार के सभी सदस्य राजनीति में रहने के अधिकारी है, क्योंकि इनकी पार्टी परिवारवादी है। डिप्टी सीएम विजय सिन्हा के लालू परिवार पर लगाए गए आरोपों पर आपकी क्या राय है? आप हमें हमारे कमेंट सेक्शन बॉक्स में लिखकर जरूर बताएं। आचार संहिता उल्लंघन मामले में सीपीएम नेता सहित 200 कार्यकर्ताओं पर एफआईआर दर्ज। Bihar के बेगूसराय जिले में आचार संहिता उल्लंघन मामले में सीपीएम नेता सहित 200 कार्यकर्ताओं पर एफआईआर दर्ज किया गया है। मालूम हो कि लोकसभा चुनाव को लेकर राज्य में आचार संहिता लागू है। ऐसे में बिना अनुमति सभा का आयोजन सीपीएम नेताओं पर भारी पड़ गया। सीपीएम के दो नेता समेत 200 कार्यकर्ताओं के खिलाफ प्राथमिकी दर्ज की गई है। माकपा पर आचार संहिता के उल्लंघन का आरोप है। इन्होंने प्रशासन की अनुमति लिए बिना ही भगवानपुर प्रखंड के सूर्यपुरा गांव स्थित दुर्गा मंदिर में सभा का आयोजन किया और इसमें पार्टी के नेताओं और पार्टी के कार्यकर्ताओं ने झंडा और बैनर के साथ सभा किया। जाप सुप्रीमो पप्पू यादव पर आचार संहिता उल्लंघन मामले में कार्रवाई। जाप सुप्रीमो पप्पू यादव पर आचार संहिता उल्लंघन मामले में कार्रवाई हुई है। इनके खिलाफ केस दर्ज किया गया है। चुनावी पोस्टर लगाकर जनसभा किए जाने के मामले में एक्शन लिया गया है। जिला प्रशासन की अनुमति के बिना चुनावी पोस्टर लगाने के मामले में पप्पू यादव समेत उनके एक समर्थक पर पूर्णिया के कस्बा थाना में प्राथमिकी दर्ज किया गया है। बताया जाता है कि कस्बा थाना क्षेत्र के कॉलेज मैदान के समीप पप्पू चौरसिया नाम के समर्थक के आवास पर एक बड़े हॉल में जिला प्रशासन की अनुमति के बिना पप्पू यादव ने जनसभा किया और इस मामले में उन पर डीएम द्वारा विशेष टीम गठित कर कार्रवाई की गई है। Tejashwi Yadav ने मुंबई में बीजेपी पर बोला हमला। Bihar विधानसभा के नेता प्रतिपक्ष Tejashwi Yadav ने मुंबई में भाजपा पर हमला बोला है। दरअसल लोकसभा चुनाव की तारीखों का ऐलान होने के बाद कांग्रेस नेता राहुल गांधी ने मुंबई में बड़ी रैली का आयोजन किया और इस दौरान Tejashwi Yadav ने कहा कि उद्धव और शरद को वो ये बताना चाहते हैं कि बीजेपी वाले उनके सिर्फ विधायकों को लेकर गए, लेकिन Tejashwi Yadav के चाचा जी को ही बीजेपी वाले लेकर चले गए। पूर्व डिप्टी सीएम ने आगे कहा कि नरेंद्र मोदी गारंटी की बात करते हैं, लेकिन क्या वो चाचा जी की गारंटी ले सकते हैं? नीतीश कुमार ने पाला बदल लिया है, लेकिन जनता हमारे साथ है। डब्ल्यूपीएल 2024 में जीतने वाली टीम को मिले करोड़ों रुपए। डब्ल्यूपीएल 2024 में जीतने वाली टीम को करोड़ों रुपए मिले हैं। मालूम हो कि महिला प्रीमियर लीग में रॉयल चैलेंजर्स बैंगलोर ने दिल्ली को आठ विकेट से हराकर फाइनल मुकाबला अपने नाम कर लिया और दिल्ली ने पहले बल्लेबाजी करते हुए 113 रन बनाए थे। इसे बैंगलोर ने दो विकेट गंवाकर हासिल कर लिया और उसके बाद विजेता टीम को छह करोड़ रुपए मिले। वहीं उप विजेता टीम को तीन करोड़ रुपए मिले हैं। रॉयल चैलेंजर्स बैंगलोर की एलिस पेरी ने ऑरेंज कैप जीता और इन्हें पांच लाख रुपए मिले हैं। मालूम हो कि आरसीबी की दो खिलाड़ियों ने पर्पल और ऑरेंज कैप को हासिल किया। पर्पल कैप हासिल करने पर भी पांच लाख रुपए का इनाम निर्धारित है। बीते दिन हमारे द्वारा पूछे गए सवाल का आप लोगों में से बहुत से लोगों ने अपना जवाब हमें हमारे कमेंट सेक्शन बॉक्स में लिखकर दिया है। जिन्होंने हमारे द्वारा पूछे गए सवाल का जवाब दिया है उनके नाम है दिनेश यादव, सुजीत गोप, राजकिशोर महतो, नौशाद रजा, नुन्नू गोलू कुमार, धनंजय कुमार, इंद्रदेव कुमार, खुश कुमार यादव, अमित कुमार, रंजीत मिश्रा, जगदीव राम, अनवर करीम खान, उमेश श्रीदेव, सुनील कुमार भारती, बाबुल मरांडी, सादुल्ला पालवी, देवेंद्र प्रजापति। इसके साथ ही बढ़ते हैं आज के सवाल की ओर। आज का सवाल है, महिला प्रीमियर लीग में रॉयल चैलेंजर्स बैंगलोर के जीतने पर आप क्या कहना चाहेंगे? आप अपना जवाब हमें हमारे कमेंट सेक्शन बॉक्स में लिखकर जरूर बताएं। आज के लिए इतना ही। Bihar के तमाम खबरों के साथ बने रहने के लिए देखते रहे Bihari news. और अगर आप यूट्यूब से देख रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करना और अगर आप फेसबुक से देख रहे हैं तो पेज को लाइक करना नहीं भूलें। धन्यवाद।